ओम नमः शिवाय। मित्रों, आज हम चर्चा करेंगे कुलिक काल सर्प योग के विषय में। दूसरा जो योग होता है, काल सर्प योग होता है, वो होता है कुलिक काल सर्प योग। आज हम जानेंगे कुलिक काल सर्प दोष, या कह सकते हैं कि कुंडली में कैसे बनता है कुलिक काल सर्प योग तथा उसका हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है और क्या उसके हमको उपाय करने चाहिए। कुलिक काल सर्प योग जो होता है कब होता है और जब सारे आ, कैसे होता है और उसका हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है और उसका हमको क्या उपाय करना चाहिए, सरल उपाय करना चाहिए, ये मैं अब चर्चा कर रहे हैं। तो जब हमारी कुंडली के अंदर कह सकते हैं कि हमारी जो कुंडली है उस कुंडली के अंदर सारे ग्रह एक तरफ आ जाएं और राहु और केतु वो एक तरफ हो जाएं और उनके बीच में जब सारे ग्रह आ जाते हैं तो ये कालसर्प योग बना करते हैं। तो आज हम चर्चा कर रहे हैं कुलिक कालसर्प दोष के विषय में। तो राहु व केतु के अनुसार सभी ग्रहों की दशा जानना आवश्यक है, तभी कालसर्प योग की जो पहचान होती है उसको हम पहचान सकते हैं कुंडली में कैले कैसे कालसर्प योग है। यह योग जो योगों से ज़्यादा खतरनाक होता है, ज़्यादा भयानक होता है। जातक को इस विषय में या इस के कारण पचपन वर्ष या कभी कभी सारी उम्र भर प्रभावित होना पड़ता है और यह अवधि काल सर्प योग के प्रकार पर भी निर्भर कर सकता है या करता है। काल सर्प योग कुल मिलाकर के बारह प्रकार का होता है, जिसमें अनंत काल सर्प योग, कुलिक काल सर्प योग, इनका मैं पहले भी आपसे चर्चा कर चुका हूं, लेकिन आपको इसकी बेहतर जानकारी मिले इसलिए मैं आपको दोबारा से बता रहा हूं। मैं पुनः बोलता हूं, अनंत काल सर्प योग हो गया, कुलिक काल सर्प योग हो गया, वासुकी काल सर्प योग हो गया, शंख पाल काल सर्प योग हो गया, पद्म काल सर्प योग हो गया, महापद्म काल सर्प हो गया, तक्षक काल सर्प हो गया, कर्कोटक काल सर्प योग हो गया, शंखनाद काल सर्प योग हो गया और कटक कार पटक काल सर्प योग और इसके बाद में विषधर काल सर्प योग और शेषनाग काल सर्प योग। इस प्रकार से ये बारह प्रकार के काल सर्प योग हो गए। तो इन काल सर्प योगों में कुल काल सर्प जो दोष होता है तब होता है जब राहु दूसरे घर में बैठा हो और केतु उसके अपोजिट आठवें घर में बैठा हो, तब वह काल सर्प योग हुआ करता है। तो जातक को उसकी आय, अब मैं बता रहा हूं, जातक को उसकी आय और बचत पर नकारात्मक वह प्रभाव पड़ डालता है। जातक का अपने शब्दों पर नियंत्रण नहीं रहता, वह कब क्या बोल रहा है और दूसरे के ऊपर क्या प्रभाव पड़ रहा है उसका, उसको इस प्रकार का भी भान नहीं रहता, ध्यान नहीं रहता है। वह वार्तालाप में दक्ष नहीं होता है और इससे कई लोगों को नुकसान पहुंचता है और उन्हें जाने अनजाने में अपना दुश्मन वह बना बैठता है। अनंत काल सर्प दोष तब होता है जब राहु प्रथम घर में हो और केतु सातवें घर में हो। जीवन में ऐसे जातक को अपने जीवन में सफलता पाने के लिए, सफलता प्राप्त करने के लिए अपने जीवन में कठिन परिश्रम करना पड़ता है। ऐसे जातकों को दुर्घटना और शल्य चिकित्सा का भय बना रहता है। उन्हें जहर, जहर मतलब विष, दुर्घटना, सांप के काटने या आत्महत्या से, या कह सकते हैं अकाल मृत्यु का भी भय बराबर बना रहता है। कुलिक काल सर्प दोष के लाभ, कुलिक काल देखिए, कुलिक काल सर्प दोष के कुछ लाभ भी होंगे, वो भी मैं बता बता रहा हूँ। कुलिक काल सर्प दोष लगभग व्यक्ति विशेष रूप से या कह सकते हैं सैंतालीस साल तक प्रभाव रहता है, वो प्रभावित करता है और इस दोष के समाप्त होने पर जातक को अच्छे परिणाम मिल सकते हैं, उसके जीवन में अच्छा लाभ, अच्छे धन के और तरक्की के योग आते हैं। कुलिक काल सर्प दोष के उपाय मैं आपको बता रहा हूँ। कुलिक काल सर्प दोष पूजा इस योग के सभी दुष्प्रभाव को समाप्त करने के लिए अति आवश्यक है। इस पूजा से जातक अकाल मृत्यु का जो भय उसके जीवन में होता है उसको टाल सकता है और यह पूजा भगवान शिव की स्तुति के साथ में की जाती है। कुलिक काल सर्प दोष के उपायों द्वारा उसके जीवन में नकारात्मक जो प्रभाव होता है उस प्रभाव से जातक को बचा लेते हैं। ऐसे जातक को धन व ऐश्वर्य और कह सकते हैं कि यश की प्राप्ति करने में मदद मिलती है। इससे वार्तालाप में उसके अंदर दक्षता प्राप्त होती है। जातक को सगे संबंधियों से मिलने में या उनसे मदद लेने में एक प्रकार से हम बोल सकते हैं मदद मिलती है। उसका अपने समाज में अच्छा प्रभाव बना रहता है। दुर्घटना से बचाव उसका बना रहता है। विष, दुर्घटना, सांप के काटने और आत्महत्या होने से संबंधित जितने भी परेशानियां होती हैं या अकाल मृत्यु है उससे उसका बचाव हो जाता है। इसका उपाय लगभग इक्यासी हजार बार या ये कह सकते हैं महामृत्युंजय का जप सवा लाख करवाना चाहिए सुयोग्य ब्राह्मणों के द्वारा। और इसके अलावा इसका समापन भगवान शिव के कलश पर एक कुशा लगा करके और जल के साथ में सुयोग्य ब्राह्मणों से रुद्राभिषेक करवाएं। इस दौरान भगवान शिव को दूध, दही, घी, शहद, बूरा इनके द्वारा स्नान कराएं और भगवान शिव के ऊपर भस्म, चांदी के नाग नागन, दही, दूध और इसके अलावा एक दूर्वा घास होती है, दूर्वा दूर्वा घास से पुष्प इत्यादि से पूजन करके नाग नागिन के ऊपर उनके ऊपर चढ़ाएं और साथ ही लौंग, चंदन, चावल जिसको हम अक्षत बोलते हैं संस्कृत में, अक्षत या चावल, गंगाजल, बेल के पत्ते, सफ़ेद आँख के फूल, कमल के फूल, कमल के फूल अब नहीं मिलते हैं, इसलिए आक के फूल और भगवान शिव पर फलों को अर्पित करें। और इसके अर्पित करने के बाद में हमारे जो मंदिर होते हैं वहाँ पर, या कह सकते हैं वाराणसी में या त्र्यंबकेश्वर में जाकर के भगवान शिव का रुद्राभिषेक करवाएं। इसके करवाने से जो हमारे जीवन में अनेक प्रकार की परेशानियां बनी बनती हैं कुलिक काल सर्प दोष के कारण से, उनसे जातक को निजात मिलती है, परेशानियों से छुटकारा मिलता है। और उसके बाद में जो ज्योतिषी ब्राह्मण हैं उनसे इसके बारे में जानकारी लें और ब्राह्मण से संकल्प करके इसका पूजन करना चाहिए। पूजन करने के बाद में भगवान शिव को प्रणाम करके अपना आशीर्वाद, उनसे आशीर्वाद लेना चाहिए, अपना जीवन सफल बनाना चाहिए। और आपसे फिर अगले वीडियो में हम मिलते हैं। इस वीडियो में यहीं पर समाप्त करते हैं। आगे आपसे नई ऊर्जा के साथ, नए वीडियो के साथ, नए एपिसोड के साथ में मिलते हैं। ओम नमः शिवाय।